Friend, exam news by JK में आप लोग का स्वागत है। तो दोस्तों, स्पीडी साइंस के मॉडल सेट का हम लोग का जो श्रृंखला चल रहा था 230 प्लस सेट का, तो उसमें हम लोगों ने 150 सेट को कंप्लीट कर लिया है और अब आगे का जो भी सेट बचा हुआ है दोस्तों आप लोग को बहुत ही जल्द कंप्लीट करवा दिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोग का एनटीपीसी के एग्जाम खत्म होने के बाद ही ग्रुप डी का एग्जाम भी आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग पार्ट एट वीडियो को देखते हैं और जितने भी डेढ़ सौ प्लस सेट के बाद आगे जो भी प्रश्न बचे हुए हैं मॉडल सेट के, सारे प्रश्न को हम लोग धीरे धीरे करके अब दो तीन पार्ट में समाप्त कर लेंगे। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसी तरह के स्पीडी के सारे वीडियो आप लोग को इस चैनल पे उपलब्ध कराए जाते हैं। साथ ही में आप लोग को एनटीपीसी और ग्रुप डी सभी का क्वेश्चन का एनालिसिस भी दोस्तों आप लोग को इस चैनल पे दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप अभी तक चैनल पे अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो चलिए मॉडल सेट एक सौ इक्यावन से आज हम लोग शुरू करते हैं। और आज हम लोगों का पहला प्रश्न है, फलों को शीघ्र पकाने में किस तत्व की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? तो फलों को जल्दी से पकाने के लिए दोस्तों फास्फोरस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो फलों को शीघ्र पकाने में किस तत्व की भूमिका होती है? तो फास्फोरस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट, गेहूं का सेहू रोग किसके कारण होता है? तो गेहूं में होने वाला रोग का नाम है सेहू रोग, याद रखिएगा, जिसे इंग्लिश में ईयर कोकेल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ईयर ईयर कोकेल कहा जाता है। और यह सेहू रोग जो दोस्तों यह किसके कारण होता है? तो यह नीमेटोड के कारण होता है। किसके कारण? नीमेटोड के कारण यह होने वाला रोग है जो कि गेहूं में होता है। नेक्स्ट है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। तो भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है दोस्तों उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ किया गया। कब प्रारंभ किया गया? तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट है, मसालों का घर किस देश को कहा जाता है? तो मसालों का घर भारत को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? भारत को मसालों का घर कहा जाता है। और आप लोग जानते होंगे कि प्राचीन समय में भी जो यहाँ व्यापारी आए थे भारत आज़ाद होने के पहले, तो यहाँ व्यापार के ही मंशा से आते थे और यहाँ से मसालों का ही व्यापार किया करते थे। तो मसालों का घर किसे कहा जाता है? भारत को कहा जाता है। नेक्स्ट है, कल्याण सोना एक किस्म है। तो कल्याण सोना जो दोस्तों यह गेहूं की एक किस्म है। किसकी किस्म है? गेहूं की। नेक्स्ट, जया, पद्मा एवं कृष्णा उन्नत किस्में हैं। तो जया, पद्मा और कृष्णा ये सभी जो दोस्तों धान की उन्नत किस्में हैं। किसकी? धान की। नेक्स्ट, इलायची का एक महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र इदुक्की अवस्थित है। तो इदुक्की जो क्षेत्र है दोस्तों यह केरल में अवस्थित है। कहाँ? केरल में। और यह इदुक्की में इलायची का बहुत ही अधिक मात्रा में उत्पादन होता है। नेक्स्ट है, विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश इंडोनेशिया है। कौन है दोस्तों? इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा नारियल उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट है, आई सी ए आर का अर्थ क्या होता है? तो आई सी ए आर का फुल फॉर्म होता है Indian Council of Agriculture Research. क्या होता है दोस्तों? India Council of Agriculture Research होता है आई सी ए आर का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो द्वितीय हरित क्रांति का संबंध जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से है। किससे दोस्तों? जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से है। नेक्स्ट है, वह राज्य कौन सा है जो गेहूं की खेती नहीं करता है? देखिए दोस्तों, बहुत ही वीआई क्वेश्चन है, पूछ रहा है कि वह कौन सा राज्य है जो गेहूं की खेती नहीं करता है, तो वह राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य जो है दोस्तों गेहूं की खेती नहीं करता है। नेक्स्ट है, सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा का नाम क्या है? तो आप लोग जानते होंगे इसके बारे में, उसका नाम है यूकेलिप्टस। क्या है? यूकेलिप्टस जो है सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा है। नेक्स्ट, किस फसल पर हरित क्रांति का सीमित प्रभाव हुआ? तो दाल पर। दाल पर जो है हरित क्रांति का उतना प्रभाव नहीं देखने को मिला। नेक्स्ट, कॉफी किस क्षेत्र में, किस क्षेत्र का पौधा है? तो कॉफी जो है दोस्तों उष्णकटिबंधीय झाड़ीदार क्षेत्र का पौधा है। किस क्षेत्र का पौधा है? उष्णकटिबंधीय झाड़ीदार क्षेत्र का। नेक्स्ट, भारत में ईख कितने माह में परिपक्व होती है? तो भारत में ईख जिसे हम लोग गन्ना कहते हैं यह 12 महीने में परिपक्व होता है। कितने दिनों में? 12 महीने में। नेक्स्ट, पंजाब की एक मुख्य नगदी फसल कौन सी है? तो पंजाब की एक मुख्य नगदी फसल कपास है। क्या है दोस्तों? कपास। नेक्स्ट, अनानास उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। तो अनानास सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश में उगाया जाता है। कहाँ दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। तो याद रखिएगा अनानास का सबसे ज़्यादा उत्पादन अरुणाचल प्रदेश में होता है। नेक्स्ट है, चावल की ग्रीष्मकालीन फसल का नाम क्या है? तो चावल के ग्रीष्मकालीन फसल का नाम बोरो है। क्या है दोस्तों? बोरो है। नेक्स्ट, ज्वार के लिए कितने सेंटीमीटर वर्षा आवश्यक है? तो ज्वार के लिए 30 से 100 सेंटीमीटर के बीच में। कितना से दोस्तों? 30 से 100 सेंटीमीटर की अगर वर्षा होती है तो ज्वार की फसल जो है अच्छी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करती है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य कौन करता है दोस्तों? तो दलहनी पौधे करते हैं। नेक्स्ट है, चाय की खेती के लिए कितने सेंटीमीटर वर्षा आवश्यक होती है? तो चाय की खेती के लिए 100 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर की वर्षा जो है वह पर्याप्त होती है। नेक्स्ट, पौधों की सर्वोत्तम वृद्धि किस पीएच मान पर होती है? तो पौधों की जो सर्वोत्तम वृद्धि होती है अगर पीएच मान 6 से 7.5 के बीच में, कितना दोस्तों? 6 से 7.5 के बीच में रहेगा अगर पीएच मान, तो पौधे का वृद्धि जो है वह सबसे अच्छे तरीका से होगा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है 2 दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर को। नेक्स्ट, प्रथम कंप्यूटर मार्क वन का निर्माण कब किया गया? तो मार्क वन जो कंप्यूटर था दोस्तों इसका निर्माण उन्नीस में हुआ था। कब? उन्नीस सैंतीस ईस्वी में। नेक्स्ट, एनालॉग तथा डिजिटल का संयुक्त रूप है तो हाइब्रिड कंप्यूटर है। तो एनालॉग और डिजिटल का संयुक्त रूप कौन है दोस्तों? तो हाइब्रिड कंप्यूटर है। नेक्स्ट, कट कॉपी और पेस्ट भाग है तो यह एडिट का भाग है। किसका? एडिट जब हम लोग करते हैं किसी चीज़ को तो उसमें कट कॉपी और पेस्ट हम लोगों को करना पड़ता है। नेक्स्ट है, डीबग का प्रयोग होता है तो डीबग का प्रयोग गलती हटाने के लिए होता है। क्यों होता है? गलती हटाने के लिए। नेक्स्ट है, बिंदुओं की मदद से छपाई को क्या कहते हैं? तो बिंदुओं की मदद से जो छपाई होती है उसे डॉट मैट्रिक्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Dot matrix. Next, punch card की खोज किसने की थी? तो पंच कार्ड की खोज हरमन होलरिथ ने 1890 में किया था। किसने दोस्तों? हरमन होलरिथ के द्वारा 1890 में पंच कार्ड की खोज की गई थी। आरपीजी का फुल फॉर्म पूछा है आपसे, तो आरपीजी का फुल फॉर्म होता है रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर। क्या होता है दोस्तों? रिपोर्ट प्रोग्राम जनरेटर होता है आरपीजी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है, सी प्लस प्लस का क्या अर्थ होता है? तो सी प्लस प्लस क्या है? तो यह ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भाषा है। क्या दोस्तों? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड यह एक भाषा है। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम कंप्यूटर आरक्षण पद्धति लागू की गई थी। तो भारत में प्रथम कंप्यूटर आरक्षण पद्धति जो लागू की गई थी यह नई दिल्ली में। कहाँ दोस्तों? नई दिल्ली में लागू की गई थी। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय पत्रिका कौन थी? तो इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला प्रथम भारतीय जो पत्रिका थी वह थी इंडिया टुडे। कौन थी दोस्तों? इंडिया टुडे सबसे पहले इंटरनेट पर जो है उपलब्ध हुआ था। नेक्स्ट, वह कंप्यूटर जो आकलन के सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है कहलाता है, तो उसे एनालॉग कंप्यूटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एनालॉग कंप्यूटर कहा जाता है, जो कंप्यूटर आकलन के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट है, एनालॉग एवं डिजिटल के संयुक्त स्वरूप को कहते हैं, तो इसे हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं, या पहले भी आ चुका है क्वेश्चन। नेक्स्ट है, असेंबली भाषा में प्रयुक्त चिन्हों को कहते हैं, तो असेंबली भाषा में प्रयुक्त चिन्हों को नेमोनिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? नेमोनिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है, असेंबली भाषा में लिखे प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलने वाले को कहते हैं, तो उसे असेंबली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? असेंबली कहा जाता है। नेक्स्ट है, सभी विश्वविद्यालयों को एक साथ जोड़ने की प्रणाली है, तो उसे यूजनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? यूजनेट। तो सभी विश्वविद्यालयों को एक साथ जोड़ने की जो प्रणाली है वह यूजनेट कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, पर्सनल कंप्यूटर पर सर्वप्रथम पुस्तक किसने लिखी थी? तो सर्वप्रथम टेल नेल्सन के द्वारा पर्सनल कंप्यूटर पर पुस्तक लिखा गया था। किसके द्वारा दोस्तों? टेल नेल्सन के द्वारा। नेक्स्ट, बच्चे कंप्यूटर खेल में किस भाषा का प्रयोग करते हैं? तो बच्चे जो कंप्यूटर खेल में लोगो भाषा का प्रयोग करते हैं। किस भाषा का? लोगो भाषा का। नेक्स्ट, बाइनरी एवं असेंबली भाषा को क्या कहते हैं? तो बाइनरी एवं असेंबली भाषा को निम्न स्तर की भाषा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निम्न स्तर की भाषा कहा जाता है। नेक्स्ट है, सीपीयू की गति को क्या कहते हैं? तो सीपीयू की गति को ब्लॉक स्पीड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्लॉक स्पीड, सॉरी दोस्तों, क्लॉक स्पीड कहा जाता है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर प्रयोगकर्ता द्वारा कंप्यूटर को दिया गया निर्देश को क्या कहा जाता है? उसे कमांड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कमांड कहा जाता है। नेक्स्ट है, याहू, गूगल, एवं एम एस एन, तो ये सभी क्या है दोस्तों? तो ये सभी सर्च इंजन है। इस पर जाकर के हम कोई भी चीज़ सर्च करते हैं। तो याहू, गूगल और एम एस एन ये सब क्या है? सर्च इंजन है। नेक्स्ट, डीप ब्लू क्या है? तो डीप ब्लू जो है दोस्तों आई बी एम द्वारा बनाया गया कंप्यूटर है। क्या है? आई बी एम द्वारा बनाया गया कंप्यूटर है जिसका नाम है deep blue. Next, under water computer का आविष्कार कहाँ के वैज्ञानिकों ने किया? तो ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने। नेक्स्ट, भारत में प्रथम व्यापारिक ईमेल सेवा नई दिल्ली में कब शुरू की गई? तो 11 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में प्रथम बार व्यापारिक ईमेल सेवा शुरू की गई। कहाँ दोस्तों? नई दिल्ली में 11 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। नेक्स्ट, शिक्षा और अनुसंधान नेटवर्क का संक्षिप्त रूप क्या है? तो इसे एयरनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? एयरनेट कहते हैं। नेक्स्ट, वह छोटा प्रोग्राम जिसे कोई लेखक वेब पेज में उपयोग करता है उसे एपलेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपलेट कहा जाता है। तो याद रखिएगा, वह छोटा प्रोग्राम जिसे कोई भी लेखक वेब पेज में उपयोग करता है उसे एपलेट कहा जाता है। नेक्स्ट, यू एल एस का फुल फॉर्म क्या होगा? तो यू एल एस का फुल फॉर्म होता है दोस्तों यूजर लोकेशन सर्विस। क्या होता है? यूजर लोकेशन सर्विस होता है यू एल एस का फुल फॉर्म। नेक्स्ट, बल गुणनफल है तो बल द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल, किसका? मास और एसिलरेशन का गुणनफल है बल। नेक्स्ट, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो इसका भार बदल जाएगा, लेकिन इसका द्रव्यमान जो है दोस्तों वह नहीं बदलेगा। तो जब चांद पर से लाएंगे किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह पर तो उसका भार बदल जाएगा, लेकिन उसका चांद जो द्रव्यमान है वह नहीं बदलेगा। नेक्स्ट, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चल सकती है तो शीतकाल में। कब? शीतकाल में यह तीव्र गति से चल सकती है, यानी ठंडे के मौसम में। नेक्स्ट, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है तो इस अवस्था को कहा जाता है, तो इस अवस्था को पेरीजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेरीजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब चंद्रमा पृथ्वी से सबसे दूर होता है तो उसे कहा जाता है, तो उसे एपोजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपोजी कहा जाता है। दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट, ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण का मान होता है, तो ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण का मान सबसे अधिक होता है। कितना होता है? सर्वाधिक होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, चंद्रमा पर कम गुरुत्वाकर्षण बल का कारण है तो वायुमंडल का अभाव। तो वायुमंडल नहीं होने के कारण ही चंद्रमा पर कम गुरुत्वाकर्षण है। नेक्स्ट, गतिशील वस्तु के विस्थापन की दर को कहते हैं, तो गतिशील वस्तु के विस्थापन की दर को ही वेग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेलोसिटी कहा जाता है, वेग कहा जाता है। नेक्स्ट, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर को कहा जाता है तो उसे आवेग कहा जाता है, इंपल्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर को ही आवेग कहा जाता है। नेक्स्ट, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होती है। तो बर्फ में जो होता है दोस्तों आप लोग देखते हैं उसमें घर्षण बहुत ही कम होता है, इसीलिए सड़क की अपेक्षा उस पर चलना बहुत ही कठिन है। नेक्स्ट, वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? तो वस्तु की मात्रा बदल भी देंगे तो उसका घनत्व जो है दोस्तों वह अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट है, भूकंप के समय पृथ्वी के अंदर उत्पन्न होती है तो अवश्रव्य तरंगे उत्पन्न होती है। कैसी तरंगे? अवश्रव्य तरंगे उत्पन्न होती है। नेक्स्ट, तारों की दूरियां मापी जाती है तो प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। किसमें? प्रकाश वर्ष में मापी जाती है, क्योंकि आप जानते हैं दूरी की मात्रा क्या है, प्रकाश वर्ष है, और तारों की दूरियां प्रकाश वर्ष में मापी जाती है। नेक्स्ट है, प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए उपयोग में लाया जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए लक्स मीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका? लक्स मीटर का। नेक्स्ट है, आइंस्टीन के ई बराबर एम सी स्क्वायर समीकरण में सी घोतक है। तो यह बहुत बार आ चुका है क्वेश्चन दोस्तों। तो सी जो है वह प्रकाश की गति का प्रतीक होता है। इसमें किसका होता है? प्रकाश के गति का प्रतीक होता है। नेक्स्ट, सूर्य और पृथ्वी के बीच औसत दूरी कितना है? तो लगभग 14.98 करोड़ किलोमीटर है। कितना दोस्तों? 14.98 करोड़ किलोमीटर लगभग सूर्य और पृथ्वी के बीच दूरी है। नेक्स्ट, जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार क्या हो जाएगा? तो उसका आकार बढ़ जाएगा। क्या होगा दोस्तों? बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, भूतुल्यकालिक उपग्रहों की गति समान होती है तो पृथ्वी के दैनिक गति के, तो पृथ्वी के दैनिक गति के जो है समान होती है उसकी भी गति। नेक्स्ट, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का समान त्वरण होता है। तो कोई भी वस्तु अगर शून्य में स्वतंत्र रूप से गिर रहा है तो उसका त्वरण जो होगा क्या होगा? समान होगा। नेक्स्ट है, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो एक जेट इंजन जो है रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर दोस्तों? रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट है, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी तो गतिज एवं स्थितिज दोनों ऊर्जा पाई जाती है। तो कोई अगर गाड़ी चल रही है और उसमें कोई व्यक्ति बैठा हुआ है तो उसमें गतिज और स्थितिज दोनों ऊर्जा पाई जाती है। नेक्स्ट, एक वस्तु के जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता है तो द्रव्यमान पर, किस पर? द्रव्यमान पर वह प्रत्यक्ष निर्भर रहता है। नेक्स्ट है, वेंटूरी मीटर से मापा जाता है तो वेंटूरी मीटर से द्रव का प्रभाव प्रवाह मापा जाता है। क्या मापा जाता है? द्रव का प्रवाह जो है वेंटूरी मीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट है, व्यक्ति का भार किस लिफ्ट में अधिक होगा? तो ऊपर की ओर त्वरित होने वाले जो लिफ्ट होंगे उसमें जो है व्यक्ति का भार अधिक होगा, जो कि त्वरित गति से ऊपर जा रहा होगा। नेक्स्ट, गुरुत्वीय त्वरण छोटी जी का मान कितना होता है? तो आप लोग सभी जानते हैं 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। कितना होता है? 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकेंड घूर्णन मापी जाती है तो स्ट्रेबोस्कोप से मापी जाती है। किसे दोस्तों? स्ट्रेबोस्कोप से। नेक्स्ट, रेल पथ में फिश प्लेट का काम है तो दोनों पटरियों को जोड़ जोड़े रखना। तो जो फिश प्लेट लगाया जाता है रेलवे पथ में तो उसका क्या कार्य होता है? तो दोनों पटरियों को जोड़े रखने का कार्य जो है फिश प्लेट करता है। नेक्स्ट, स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले बल को कहते हैं तो उसे प्रत्यास्थ प्रत्यानन बल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रत्यास्थ प्रत्यानन बल कहा जाता है। नेक्स्ट है, द्रवों के चुंबकत्व का कारण होता है, तो द्रवों के जो चुंबक का कारण होता है वह इलेक्ट्रॉनों की वर्तुल गति होती है। क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों की वर्तुल गति होती है। नेक्स्ट, तुल्यकाली उपग्रह के परिक्रमण काल की अवधि होती है तो 24 घंटे की होती है। कितना? 24 घंटे की, जितना पृथ्वी की होती है उतना उसकी भी होती है। नेक्स्ट है, पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर क्या होता है? तो घट जाता है। तो पानी में जैसे ही हम लोग अपमार्जक मिलाते हैं, यानी कि साबुन या फिर सरफ मिलाते हैं, तो उसमें उसका पृष्ठ तनाव क्या होता है दोस्तों? घट जाता है। नेक्स्ट है, केशिकत्व कहाँ जाता है? तो केश नली में द्रव के ऊपर चढ़ने अथवा नीचे उतरने की घटना को ही केशिकत्व कहा जाता है। नेक्स्ट है, परिस्थिति परिस्थितिकी दबाव की इकाई क्या है? तो बार है। क्या है? बार। नेक्स्ट, वायुमंडलीय दाब की प्रथम बार गणना किया था तो बान ग्यूरिक ने। किसने? बान ग्यूरिक ने सबसे पहले वायुमंडलीय दाब की प्रथम बार गणना किया था। नेक्स्ट है, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग किया जाता है, तो निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग जो दोस्तों रॉकेटों में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? रॉकेट में। नेक्स्ट, सूर्य, चंद्रमा तथा अन्य ग्रहों का ताप मापा जाता है तो पायरोमीटर से। किससे मापा जाता है? पायरोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट है, अधिक ऊंचाई पर जाने पर वायु दाब होता है तो कम हो जाता है। जब अधिक ऊंचाई पर हम लोग जाते हैं तो वायु दाब क्या होता है? कम हो जाता है। नेक्स्ट है, घनत्व मापने के लिए प्रयोग किया जाता है तो डेंसिटी मीटर का। किसका? डेंसिटी मीटर का प्रयोग घनत्व मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, किसी सतह के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को कहते हैं, तो किसी सतह के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहा जाता है, उसे ही प्रेशर कहा जाता है, दाब कहा जाता है। नेक्स्ट है, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ने से शक्कर की विलेयता क्या होती है? तो उसकी विलेयता बढ़ती है। जैसे जैसे शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाते जाएंगे उसकी विलेयता बढ़ती जाएगी। नेक्स्ट, तापमान की वृद्धि के साथ कार्बन प्रतिरोध क्या होता है? तो घटता है। तो जैसे जैसे तापमान में वृद्धि होती है कार्बन प्रतिरोध क्या होता है दोस्तों? घटता है। नेक्स्ट है, संघनन क्या है? तो बाष्प का द्रव में परिवर्तन होना ही संघनन कहलाता है। नेक्स्ट है, ऊंचाई पर खाना देर से बनता है क्योंकि वायुमंडलीय दाब घट जाता है और पानी जो है जल्दी नहीं उबल पाता है। नेक्स्ट है, किसी किसी गैस की आंतरिक ऊर्जा तापक्रम का एक फलन है, यह कथन किसका है? तो यह कथन चार्ल्स का नियम है। किसका यह नियम दोस्तों? चार्ल्स का नियम है यह। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, प्लास्टिक का गलनांक कितना होता है? तो प्लास्टिक का गलनांक सैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? सैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट, कैलोरीमीटर सामान्यतः बनता है, तो कैलोरीमीटर जो है दोस्तों सामान्यतः तांबे से बनता है। किससे बनता है? तांबे से बनता है। नेक्स्ट है, पानी का बाष्प में रूपांतरण उदाहरण है, तो यह भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। किसका? भौतिक परिवर्तन का। नेक्स्ट है, जिस ताप पर ठोस पिघलकर द्रव में बदलती है उस ताप को उस ठोस का कहते हैं, तो उसका गलनांक कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? उसका गलनांक कहा जाता है। नेक्स्ट है, बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण से होता है? तो सयानता के कारण से। किसके कारण से? सयानता के कारण से। नेक्स्ट है, बर्फ का घनत्व होता है तो 0.92 केजी पर मीटर क्यूब होता है। कितना होता है दोस्तों? 0.92 केजी पर मीटर क्यूब होता है बर्फ का घनत्व। नेक्स्ट, पानी का घनत्व कितना होता है? तो एक केजी होता है। नेक्स्ट, ऑडियो फोन का उपयोग किया जाता है तो ऑडियो फोन का उपयोग जो दोस्तों कान में लगाकर सुनने के लिए किया जाता है। क्यों किया जाता है? कान में लगाकर सुनने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को कहते हैं तो उसे ही तरंगदैर्ध्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तरंगदैर्ध्य कहा जाता है। नेक्स्ट, रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती है, तो केवल प्रिज्मों के, किसके? केवल प्रिज्मों के जो आर पार जाती है उसी से उसका संबंध है। नेक्स्ट है, मनुष्यों के लिए शोर की ध्वनि तीव्रता होती है तो 75 से 85 डेसिमल के बीच में। कितना दोस्तों? 75 से 85 डेसिमल के बीच में होता है लगभग। नेक्स्ट, क्रिस्टल की रचना जानने के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो दृश्य प्रकाश को प्रयोग में लाया जाता है। किसे? दृश्य प्रकाश को। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ, क्रिस्टल के अच्छे उदाहरण हैं तो हीरा तथा ग्रेफाइट, ये दोनों जो दोस्तों क्रिस्टल के अच्छे उदाहरण हैं। तो कौन कौन? हीरा और ग्रेफाइट। नेक्स्ट, कंपन का आयाम बढ़ने पर ध्वनि की तीव्रता क्या होती है? ध्वनि की तीव्रता बढ़ जाती है। तो कंपन का आयाम जैसे जैसे बढ़ता है ध्वनि की तीव्रता बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्योदय होने से कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य किरणें दिखाई देने का कारण क्या है? तो यह प्रकाश के अपवर्तन के कारण दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। नेक्स्ट है, खतरे का सिग्नल लाल रंग का बनाया जाता है क्योंकि लाल रंग का जो प्रकीर्णन है वह सबसे कम होता है, यानी कि वह ज़्यादा फैलता नहीं है और इसीलिए हम लोग को वह आसानी से दिख जाता है, इसीलिए खतरे के सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, किसी किसी रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है तो उसके तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। तो किसी रंग का जो प्रकीर्णन है वह उसके तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करता है। नेक्स्ट, कॉस्मिक किरणों की खोज की थी तो विक्टर हेस ने। किसने? विक्टर हेस ने किया था कॉस्मिक किरणों की खोज। नेक्स्ट, धूप के चश्मे की पावर होती है तो जीरो डायोप्टर होता है। कितना होता है दोस्तों? जीरो डायोप्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृग तृष्णा उदाहरण है तो मृग तृष्णा जो दोस्तों पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। किसका? पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट है, सूर्योदय एवं सूर्यास्त होते समय सूर्य होता है तो क्षितिज पर होता है। क्या होता है? किस पर होता है? क्षितिज पर होता है। नेक्स्ट है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो अपरिवर्तित रहता है उसका आवृत्ति। आवृत्ति जो है दोस्तों उसका क्या रहता है? अपरिवर्तित रहता है। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसका क्या अपरिवर्तित रहता है? तो उसका आवृत्ति अपरिवर्तित रहता है। नेक्स्ट है, प्रश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है तो कीटों को नष्ट करने में, कीटों को नष्ट करने में प्रश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, प्रश्रव्य तरंगों का को उत्पन्न करता है तो चमगादड़ जो है दोस्तों प्रश्रव्य तरंगे उत्पन्न करता है। तो चमगादड़ कैसे तरंगे उत्पन्न करते हैं? प्रश्रव्य तरंगे। नेक्स्ट है, नज़दीक आती रेलगाड़ी की सीटी की आवाज़ बढ़ती जाती है जबकि दूर जाने वाली रेलगाड़ी के लिए घटती जाती है, यह उदाहरण है। तो यह डॉपलर प्रभाव का उदाहरण है। किसका? डॉपलर प्रभाव का। नेक्स्ट है, अनंत से आने वाली किरणों को फैलाता है तो अवतल दर्पण फैलाता है। कौन फैलाता है? अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, बैगनी रंग का तरंगदैर्ध्य होता है तो बैगनी रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है चार गुने पंद्रह माइनस पाँच होता है। कितना होता है दोस्तों? चार गुने पंद्रह पर माइनस पाँच होता है। नेक्स्ट है, अवरक्त तरंगों की खोज की थी तो अवरक्त तरंगों की खोज विलियम हर्शले ने की थी। किसने? विलियम हर्शले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो तरंग की खोज किया था तो रेडियो तरंग की खोज हेनरिक हर्ट्ज ने किया था। किसने? हेनरिक हर्ट्ज के द्वारा रेडियो तरंग की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, परावैगनिक किरणों की तरंगदैर्ध्य होती है तो परावैगनिक किरणों की तरंगदैर्ध्य जो होती है दोस्तों दस पर पावर माइनस आठ मीटर से दस पर पावर माइनस सात मीटर तक होती है। कितना? दस पर पावर माइनस आठ मीटर से दस पावर माइनस सात मीटर तक होती है। नेक्स्ट है, टेप रिकॉर्डर की खोज की थी तो टेप रिकॉर्डर की खोज बाल्डेमर पोलसेन ने की थी। किसने? बाल्डेमर पोलसेन ने अठारह सौ निन्यानवे में टेप रिकॉर्डर की खोज की थी। नेक्स्ट है, जल में पड़ी परखनली का चमकना उदाहरण है तो यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। किसका? पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट है, सूखा बालू चमकीला दिखाई देता है तो यह परावर्तन के कारण, किसके कारण दोस्तों? परावर्तन के कारण ही सूखा बालू जो है चमकीला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशीय गेज कार्य करता है तो प्रकाशीय गेज जो है परावर्तन सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर? परावर्तन सिद्धांत पर। नेक्स्ट है, दर्पण की पॉलिश एवं त्वचा पर काले निशान बनाने में प्रयोग किया जाता है तो सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। किसका? सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। और सिल्वर नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र होता है ए जी एन ओ थ्री। क्या होता है? ए जी एन ओ थ्री होता है। तो इसका रासायनिक सूत्र भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, परवलयिक दर्पणों का प्रयोग किया जाता है तो परवलयिक दर्पणों का प्रयोग कार की हेडलाइट में किया जाता है। किसमें? कार की हेडलाइट में परवलयिक दर्पणों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, थ्री डी फिल्में देखने वाले चश्मे में प्रयुक्त होता है तो उसमें पोलेराइज्ड लेंस का प्रयोग होता है। किसका? पोलेराइज्ड लेंस का उसमें प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, प्रकाश का मूल कण होता है तो फोटोन जो है दोस्तों, फोटोन, फोटोन जो है प्रकाश का मूल कण होता है। नेक्स्ट, लैम्बर्ट नियम संबंधित है तो लैम्बर्ट नियम जो है प्रतिदीप्त से संबंधित है। किसे? प्रतिदीप्त से संबंधित है। नेक्स्ट, ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ 1925 ईस्वी में। तो ट्रांजिस्टर का आविष्कार कब हुआ दोस्तों? 1925 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट, टंगस्टन धातु की खोज किसने किया था? तो टंगस्टन धातु की खोज डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने किया था। किसने? डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे पदार्थ जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन न बहुत अधिक और न बहुत कम होते हैं वे कहलाते हैं, तो वह अर्धचालक कहलाते हैं। वे क्या कहलाते हैं? अर्धचालक कहलाते हैं। नेक्स्ट, विद्युत मोटर की खोज किया था तो विद्युत मोटर की खोज जैकोबी ने किया था। किसने किया था? जैकोबी ने किया था। नेक्स्ट, चुंबकत्व सबसे अधिक होता है तो चुंबक के सिरों के समीप में होता है। तो चुंबकत्व सबसे अधिक कहाँ होता है दोस्तों? चुंबक के सिरों के समीप में होता है। नेक्स्ट, प्रतिदीप्त ट्यूबलाइट में निम्न दाब पर भरी होती है तो पारे की बाष्प भरी होती है। क्या भरी होती है? पारे का बाष्प भरा होता है। नेक्स्ट, धारा का प्रवाह एकांतर क्रम में समानांतर रूप से आगे या पीछे होने को होने पर कहते हैं तो उसे प्रत्यावर्ती धारा कहा जाता है, उसे ही अल्टरनेटिव करंट कहा जाता है। नेक्स्ट, एयर कंडीशनिंग प्लांट की क्षमता को व्यक्त किया जाता है तो उसे सीओपी में, किसमें दोस्तों? सीओपी में उसे व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर 1.6 point six into ten to the power minus nineteen joule होता है। कितना होता है? एक दशमलव छः गुने दस पर पावर माइनस उन्नीस जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगर की सहायता से मापा जाता है तो मेगर की सहायता से इंसुलेशन प्रतिरोध मापा जाता है। क्या मापा जाता है? इंसुलेशन प्रतिरोध मापा जाता है। नेक्स्ट है, धातु का संक्षारण है तो रासायनिक परिवर्तन। तो धातु का संक्षारण क्या है दोस्तों? तो यह एक रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट, एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह होता है तो एक धातु के तार में विद्युत का प्रवाह इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। किसके कारण होता है? इलेक्ट्रॉन के कारण। नेक्स्ट, टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा है तो वह विद्युत ऊर्जा होता है। कौन सा ऊर्जा होता है? विद्युत ऊर्जा टेलीफोन लाइन में प्रवाहित होता है। नेक्स्ट, एक रूप चुंबकीय क्षेत्र की बल रेखाएं आपस में होती है तो समानांतर तथा समान दूरी पर होती है। कैसे होती है दोस्तों? समानांतर होती है तथा समान दूरी पर होती है। नेक्स्ट, किस अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल का। सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग जो दोस्तों सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है। नेक्स्ट है, किसी चालक तार का प्रतिरोध तापमान के बढ़ने के साथ बढ़ता है तो किसी भी चालक तार का जो प्रतिरोध है तापमान जैसे जैसे बढ़ेगा उसका प्रतिरोध भी बढ़ते जाता है। नेक्स्ट है, विद्युत मशीनों के ब्रश बने होते हैं तो कार्बन के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? कार्बन के। नेक्स्ट, कुंडलियों में फेरों की संख्या बढ़ाए जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता क्या होती है? तो बढ़ जाती है। क्या होती है दोस्तों? बढ़ जाती है। नेक्स्ट, एक दिष्ट धारा जनित्र कार्य करता है तो एक दिष्ट धारा जनित्र जो है फ्लेमिंग के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर कार्य करता है? फ्लेमिंग के सिद्धांत पर। नेक्स्ट, गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है तो धारा का पता लगाया जाता है। तो गैल्वेनोमीटर के द्वारा क्या पता लगाया जाता है? धारा का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट है, वीडियो गेम का आविष्कार किया था तो चार्ल्स गिन्सबर्ग ने। किसने? चार्ल्स गिन्सबर्ग के द्वारा ही वीडियो गेम की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट, किसी अर्धचालक को गर्म करने से उसका प्रतिरोध क्या होता है? तो किसी अर्धचालक को गर्म करेंगे तो उसका प्रतिरोध घटता है। क्या होता है? घटता है। तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, किसी अर्धचालक को गर्म करने पर उसकी चालकता क्या होती है? तो उसकी चालकता बढ़ती है। तो दोनों याद रखिएगा, किसी अर्धचालक को अगर गर्म करेंगे तो उसका प्रतिरोध जो है दोस्तों, रेसिस्टेंस जो है वह घटेगा, लेकिन उसकी चालकता जो है क्या होगा, बढ़ेगा। दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है, विकिरण का सबसे अच्छा अवशोषक रंग है तो वह काला है। कौन है? काला रंग है। नेक्स्ट, सूर्य की असीमित ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय संलयन है, इसके बारे में आप लोग जानते होंगे। नेक्स्ट है, किसी परमाणु के नाभिक का टूटना कहलाता है तो उसे नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। किसी भी परमाणु के नाभिक को टूटना नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। नेक्स्ट, किसी परमाणु के नाभिक का जुड़ना क्या कहलाता है? तो उसे नाभिकीय संलयन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नाभिकीय संलयन। और इसी सिद्धांत पर सूर्य जो है कार्य करता है। नेक्स्ट, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर के रूप में कार्य करता है तो नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर के रूप में न्यूट्रॉन काम करता है। कौन काम करता है? न्यूट्रॉन। नेक्स्ट है, पीरियोडिक टेबल की खोज किसने किया था? तो पीरियोडिक टेबल की खोज मेंडलीफ के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? मेंडलीफ के द्वारा। नेक्स्ट, रेडियोधर्मी तत्व जिसका भारत में विशाल भंडार पाया गया है वह कौन है? तो वह थोरियम है। कौन है दोस्तों? थोरियम है। नेक्स्ट, सोलर सेल बनता है तो सिलिकॉन और जर्मेनियम का बनता है। तो सोलर सेल किसका बनता है दोस्तों? सिलिकॉन और जर्मेनियम का। नेक्स्ट है, कोबाल्ट 60 से किरण निकलती है तो कोबाल्ट 60 से गामा किरणें निकलती है। कौन सी किरण निकलती है? गामा किरण निकलती है। नेक्स्ट, समय मापक विज्ञान है तो होरोलॉजी। कौन? होरोलॉजी जो दोस्तों समय मापक विज्ञान है। नेक्स्ट, लाल बर्फ होती है तो नीला हरित शैवाल के कारण होता है। तो लाल बर्फ किसके कारण होता है? नीला हरित शैवाल के कारण। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान है तो पणजी में है। कहाँ है? पणजी गोवा की राजधानी है, आप लोग जानते हैं। और राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ है? पणजी में है। नेक्स्ट, प्लग गेज से मापा जाता है तो प्लग गेज से बेलनों के छेद को मापा जाता है। तो प्लग गेज से क्या मापा जाता है? बेलनों के छेद को। नेक्स्ट, रमन प्रभाव के खोज की तिथि 28 फरवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में। किस रूप में मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, छेद बनाने के लिए बर्मा से चूड़ी बनाने की क्रिया को कहते हैं तो उसे टैपिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टैपिंग कहा जाता है। नेक्स्ट, प्लान प्लानीमीटर द्वारा मापन किया जाता है तो प्लानीमीटर के द्वारा मानचित्र का क्षेत्रफल का मापन किया जाता है। किसका? मानचित्र के क्षेत्रफल का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है, सुपरसोनिक विमान हानि पहुंचाता है तो ओजोन मंडल को। तो सुपरसोनिक विमान जो दोस्तों वह किसे हानि पहुंचाता है? तो ओजोन मंडल को वह हानि पहुंचाता है। नेक्स्ट है, हिम नदी से बर्फ पिघलना प्रारंभ होता है निचली सतह से। कहाँ? सबसे पहले निचली सतह से पिघलना प्रारंभ होता है। नेक्स्ट है, लेजर का आविष्कार किया था तो लेजर का आविष्कार टी एच मैमा ने किया था। किसने? टी एच मैमा ने। नेक्स्ट है, लेजर का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी पूर्ण रूप आपसे पूछा गया है। तो लेजर का फुल फॉर्म होता है लाइट एम्पलीफिकेशन stimulated emission of radiation. क्या होता है दोस्तों? Light amplification stimulated emission of radiation होता है लेजर का फुल फॉर्म, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्रिया को कहते हैं। तो प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। नेक्स्ट है, एलिमेंट्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो एलिमेंट्स नामक जो पुस्तक है यह यूक्लिड के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? यूक्लिड के द्वारा। नेक्स्ट है, भारी जल का क्वथनांक होता है। तो भारी जल का क्वथनांक 101.4 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है? 101.4 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। नेक्स्ट है, यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विघटन के फलस्वरूप बनता है तो सीसा बनता है। क्या बनता है? यूरेनियम के रेडियो एक्टिव विघटन के बाद सीसा बनता है। नेक्स्ट है, आइंस्टीन के अनुसार ऊर्जा सदैव द्रव्यमान और प्रकाश की चाल के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो याद रखिएगा, आइंस्टीन के अनुसार ऊर्जा सदैव जो होता है दोस्तों द्रव्यमान और प्रकाश के चाल के गुणनफल का अनुक्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट है, श्वेत श्याम तस्वीरों के निर्माण में प्रयोग होता है तो सिल्वर धातु का प्रयोग होता है। किसका? सिल्वर धातु का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, भारी पानी की खोज किसने की थी? तो भारी पानी जिसे कि डी टू ओ यानी कि ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी कहा जाता है, और इसकी खोज जो है दोस्तों एच सी यूरी यूरे ने किया था। किसने? एच सी यूरे ने 1931 ईस्वी में डी टू ओ की खोज की, जिसे भारी जल के नाम से जाना जाता है, और यह एक अमेरिकी व्यक्ति थे। कहाँ के व्यक्ति थे? अमेरिकी व्यक्ति थे। नेक्स्ट, ऐसे तत्व जिनके नाभिक अल्फा, बीटा एवं गामा किरणों का उत्सर्जन करते हैं वे कहलाते हैं। तो वैसे को हम लोग रेडियो एक्टिव तत्व कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? उस तत्व को हम लोग रेडियो एक्टिव तत्व कहते हैं। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला जो तत्व है वह हाइड्रोजन है। कौन है? हाइड्रोजन। और दूसरे नंबर पर हीलियम है। दूसरे नंबर पर कौन है? हीलियम है। तो दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है, नाभिक के बाहर न्यूट्रॉन हो जाता है तो रेडियोधर्मी हो जाता है। कैसा हो जाता है? रेडियोधर्मी। तो नाभिक के बाहर न्यूट्रॉन जो होता है दोस्तों वह रेडियोधर्मी हो जाता है। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन की जीवन काल कितनी होती है? तो न्यूट्रॉन की जीवन काल सत्रह मिनट होती है। कितनी होती है? सत्रह मिनट। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रेडियो कार्बन प्रणाली के आविष्कार का श्रेय जाता है तो एफ लीबी को जाता है। किसे जाता है? एफ लीबी को। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन को कहते हैं तो उसे मूल कण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मूल कण कहा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को मूल कण कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन वहन करता है तो इलेक्ट्रॉन जो होता है दोस्तों यह ऋण आवेश, ऋण आवेश यानी कि निगेटिव चार्ज ये अपने साथ वहन करता है। तो याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन क्या वहन करता है? निगेटिव चार्ज यानी कि ऋण आवेश। नेक्स्ट, किसी तत्व के गुण को प्रदर्शित करता है तो परमाणु क्रमांक प्रदर्शित करता है। कौन प्रदर्शित करता है? परमाणु क्रमांक। नेक्स्ट, किसी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या हो सकती है तो किसी भी तत्व के परमाणु की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या आठ हो सकती है। कितनी हो सकती है दोस्तों? आठ हो सकती है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, संतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारक व पक्ष उत्पाद पक्ष में संख्या समान होती है तो परमाणु की संख्या समान होती है। किसमें दोस्तों? परमाणु की संख्या इसमें समान होती है। नेक्स्ट, तत्वों और यौगिकों के अणुओं को दर्शाया जा सकता है तो रासायनिक सूत्र के द्वारा। किसके द्वारा? रासायनिक सूत्र के द्वारा तत्वों और यौगिकों के अणुओं को दर्शाया जा सकता है। नेक्स्ट है, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है तो आधुनिक आवर्त सारणी जो है परमाणु क्रमांक पर आधारित है। किस पर आधारित है? परमाणु क्रमांक पर आधारित है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, बीटा किरणों का वेग बराबर होता है तो बीटा किरणों किरणें का वेग बराबर होता है प्रकाश के वेग के नौ बटा दस भाग के। कितना दोस्तों? प्रकाश के वेग का नौ बटा दस भाग के बराबर होता है। नेक्स्ट है, तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है तो तंबाकू में जो विषैला पदार्थ पाया जाता है वह निकोटीन होता है। कौन होता है? निकोटीन होता है। नेक्स्ट है, व्यापक रूप से इस्तेमाल किया गया नाइट्रोजनी उर्वरक कौन सा है? तो वह यूरिया है। कौन है दोस्तों? यूरिया है। नेक्स्ट है, वल्कनीकरण प्रक्रिया के दौरान वह पदार्थ जिसके मिलाने से रबर कठोर हो जाता है तो वह कौन सा है? तो सल्फर है। कौन? वल्कनीकरण के प्रक्रिया के दौरान जब हम रबर उसमें सल्फर मिला देते हैं तो रबर जो होता है दोस्तों वह कैसा हो जाता है? कठोर हो जाता है, तो सल्फर मिलाया जाता है। नेक्स्ट है, वृक्षों से प्राप्त किया गया प्राकृतिक रबड़ का बुनियादी रासायनिक निर्माण ब्लॉक है तो आइसोप्रीन है। क्या है? आइसोप्रीन है। नेक्स्ट है, रिचार्जेबल सेल में सेल के भीतर भंडारित होती है तो उसमें रासायनिक ऊर्जा भंडारित होती है जो फिर से पुनः रिचार्ज किया जाता है, यानी कि चार्ज फिर से पुनः किया जाता है जिस बैटरी को, तो उसमें कौन सी ऊर्जा भंडारित रहती है? तो उसमें रासायनिक ऊर्जा होती है। नेक्स्ट है, एस्बेस्टस का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्बेस्टस का रासायनिक नाम मैग्नीशियम सिलिकेट है। क्या है दोस्तों? मैग्नीशियम सिलिकेट है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, रबर के वल्कनीकरण की खोज किसने की थी? तो रबर के वल्कनीकरण की खोज गुडा गुडईयर ने किया था। किसने किया था दोस्तों? गुडईयर ने। नेक्स्ट, हीलियम की खोज की थी तो हीलियम की खोज फ्रैंकलैंड लाकेयर एवं विलियम रैमजे ने किया था। तो तीन व्यक्ति ने मिलकर किया था हीलियम की खोज, फ्रैंकलैंड लाकेयर विलियम रैमजे, तो तीनों का नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है, जब पानी में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब पानी में साधारण नमक को मिलाते हैं तो उसका जो क्वथनांक बिंदु होता है वह बढ़ जाता है और उसका हिमांक बिंदु घट जाता है, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट, द्रव जिस स्थिर ताप पर जमकर ठोस बन जाता है उसे कहते हैं, तो उसे द्रव का हिमांक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? द्रव का हिमांक कहते हैं उसे। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस से गंध आती है तो हाइड्रोजन सल्फाइड गैस से सड़े हुए अंडे की तरह गंध आती है। कैसी गंध आती है? सड़े अंडे की तरह गंध आती है। नेक्स्ट, वाइल्ड नियम लागू होता है। तो वाइल्ड नियम है जो दोस्तों नियत तापमान की स्थिति में लागू होता है। कहाँ लागू होता है? नियत तापमान की स्थिति में। नेक्स्ट, आदर्श गैस नियम के अनुसार गैस का ग्राम अणुक आयतन होता है तो बाईस दशमलव चार दो लीटर होता है। कितना होता है? बाईस दशमलव चार दो लीटर होता है। नेक्स्ट, आदर्श गैस की ऊर्जा आधारित होती है तो आदर्श गैस की ऊर्जा जो होती है वह तापमान पर आधारित होती है। किस पर? तापमान पर आधारित होती है। नेक्स्ट है, एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है तो एनटीपीसी, एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का आयतन बाईस दशमलव चार लीटर होता है। कितना होता है? बाईस दशमलव चार लीटर। नेक्स्ट, अक्रिय गैस परमाणुओं की सबसे बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो अक्रिय गैस परमाणुओं के सबसे बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? आठ इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट, एन टू और एच टू से अमोनिया बनाने की हाइबर विधि में प्रयोग किया जाने वाला उत्प्रेरक कौन सा है? तो वह लोहा है। कौन है दोस्तों? लोहा का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल तप्त कोक पर भाप प्रवाहित करने से प्राप्त होता है तो जल गैस प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? जब लाल तप्त कोक पर भाप प्रवाहित किया जाता है तो जल गैस प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, लहसुन की अभिलाषणिक गंध का कारण क्या है? तो उसमें पोटेशियम पाया जाता है और इसी कारण लहसुन में गंध होता है। नेक्स्ट है, एथिलीन के बहुलीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है तो पॉलीएथिलीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? पॉलीएथिलीन प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, मूत्र के हल्के पीले रंग का कारण क्या है? तो मूत्र जो हल्के पीले रंग का होता है वह यूरोक्रोम के कारण होता है। क्यों होता है? यूरोक्रोम के कारण। नेक्स्ट, यूरोक्रोम किसके विखंडन के कारण बनता है? तो यूरोक्रोम जो है दोस्तों हीमोग्लोबिन के विखंडन के कारण बनता है। किसके विखंडन के कारण? हीमोग्लोबिन के विखंडन के कारण। नेक्स्ट, समुद्री सेवा के प्रकाश स्तंभ में उपयोग होता है तो समुद्री सेवा के प्रकाश स्तंभ में नियॉन का प्रयोग होता है। किसका? नियॉन का। नेक्स्ट, ऑक्जेलिक अम्ल का स्रोत है तो सारेल का वृक्ष, सारेल का वृक्ष से ऑक्जेलिक अम्ल प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट है, ऑक्जेलिक अम्ल का उपयोग किया जाता है तो ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग फोटोग्राफी में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? फोटोग्राफी में। नेक्स्ट है, प्लास्टर ऑफ पेरिस जल के साथ बनाता है तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है दोस्तों जल के साथ जिप्सम बनाता है। क्या बनाता है? जिप्सम बनाता है। नेक्स्ट, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है, ये पूछा गया आपसे। तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। क्या होता है दोस्तों? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड होता है। नेक्स्ट, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र पूछा गया है आपसे, तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम हाइपोक्लोराइड होता है। तो अभी आप लोग को बताया गया था कि ब्लीचिंग पाउडर का जो रासायनिक नाम होता है वह कैल्शियम हाइपोक्लोराइड होता है और इसका रासायनिक सूत्र जो होता है दोस्तों C A into O C L into C L होता है। तो याद रखिएगा क्या होता है, C A into O C L into C L होता है। नेक्स्ट है, बाजार में बिकने वाले सामान्य 18 कैरेट सोने में होता है तो उसमें 18 भाग सोना तथा 6 भाग अन्य धातु मिलाया जाता है जो कि 24 कैरेट नहीं होता है। नेक्स्ट, जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत कितना होता है? तो जर्मन सिल्वर में चांदी नहीं पाया जाता है, 0% पाया जाता है चांदी। नेक्स्ट, 22 कैरेट सोने की शुद्धता बानवे परसेंट होती है। तो अगर 22 कैरेट का कोई बोल रहा है कि 22 कैरेट का शुद्ध सोना आपको दे रहे हैं हम, तो समझ लीजिए कि आपको वह 92 परसेंट शुद्ध सोना दे रहा है। परसेंटेज में कितना? 92 परसेंट। नेक्स्ट, 24 कैरेट सोने की शुद्धता होती है तो 100 परसेंट होती है, आप लोग जानते होंगे। नेक्स्ट, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम तथा मैग्नीज जल में डूब जाते हैं क्योंकि जल से भारी होने के कारण। ये सभी जो होते हैं जल से भारी होते हैं, इसीलिए जल में डूब जाते हैं। नेक्स्ट है, स्टील की स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है तो क्रोमियम की मात्रा बढ़ाई जाती है। क्या बढ़ाई जाती है? क्रोमियम की मात्रा बढ़ाने से स्टील में जो है कठोरता बढ़ जाती है। नेक्स्ट है, जंग उदाहरण है तो जंग जो दोस्तों यौगिक का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? यौगिक का। नेक्स्ट, कृत्रिम हीरा कहा जाता है तो सिलिकॉन कार्बाइड को, सिलिकॉन कार्बाइड को कृत्रिम हीरा कहा जाता है। किसे दोस्तों? सिलिकॉन कार्बाइड को। नेक्स्ट है, मोह मापनी का उपयोग किया जाता है तो मोह मापनी का उपयोग कठोरता मापने के लिए किया जाता है। क्यों किया जाता है? कठोरता मापने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, धातु की प्रकृति होती है तो धातु की प्रकृति विद्युत धनात्मक होती है। कैसी होती है? विद्युत धनात्मक होती है। नेक्स्ट है, अधातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं तो अधातु के ऑक्साइड जो होते हैं दोस्तों वह प्राय अम्लीय होते हैं। कैसे होते हैं? अम्लीय होते हैं। नेक्स्ट है, एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा पाई जाती है तो एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा 89 परसेंट लगभग पाया जाता है। कितना? नवासी परसेंट लगभग उसमें कार्बन पाया जाता है। नेक्स्ट है, काला तांबा के रूप में जाना जाता है तो मेलाकोनाइट को, किसे दोस्तों? मेलाकोनाइट को काला तांबा के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, मेलाकोनाइट का रासायनिक नाम क्या है? तो मेलाकोनाइट का रासायनिक नाम है क्यूप्रिक ऑक्साइड। क्या है? क्यूप्रिक ऑक्साइड है और इसका रासायनिक सूत्र होता है सी यू ओ होता है। क्या होता है? सी यू ओ होता है, तो इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट, हेक्सा ब्लेड बने होते हैं तो हेक्सा ब्लेड जो है उच्च कार्बन इस्पात के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? उच्च कार्बन इस्पात के। नेक्स्ट है, टेनिन का प्रयोग होता है तो टेनिन का प्रयोग चमड़ा बनाने तथा स्याही बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। तो टेनिन का प्रयोग कहाँ होता है? चमड़ा और स्याही बनाने में। नेक्स्ट, लौंग के तेल का प्रमुख घटक है तो लौंग के तेल का प्रमुख घटक यूजेनॉल है। क्या है दोस्तों? यूजेनॉल। और यूजेनॉल का सूत्र होता है C ten H twelve O two. क्या होता है? C ten H twelve O two होता है। नेक्स्ट, भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है तो भूरा कोयला के नाम से लिग्नाइट को जानते हैं। किसे जानते हैं? लिग्नाइट को भूरा कोयला के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, कोयला प्राथमिक अवस्था में होता है तो यह पीट कोयला होता है। कैसा होता है? पीट कोयला होता है। नेक्स्ट, मानव चर्म के बाहरी परत में पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? तो मानव चर्म के बाहरी परत में कैरोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कैरोटीन पाया जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, क्यूसेक से मापा जाता है तो क्यूसेक से जल की मात्रा मापा जाता है। क्या मापा जाता है? जल की मात्रा। नेक्स्ट, कोयला कच्चा तेल व प्राकृतिक गैस कहलाते हैं तो यह जीवाश्मिक फ्यूल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? जीवाश्मिक फ्यूल या जीवाश्मिक ईंधन कहलाते हैं। नेक्स्ट, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है तो एलिथ्रिन पाई जाती है। क्या पाई जाती है? एलिथ्रिन पाई जाती है। नेक्स्ट, चूहे मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो चूहे मारने का जो जहर है दोस्तों वह पोटेशियम साइनाइड का बना होता है। किसका? पोटेशियम साइनाइड का। नेक्स्ट, घरेलू गैस सिलेंडर में एलपीजी होती है तो 14 केजी होती है, उसमें कितना पाया जाता है? लगभग 14 केजी सिलेंडर में जो होता है गैस होता है। नेक्स्ट, पेट्रोल की ऑक्टेन संख्या न्यूनतम होती है तो पेट्रोल की ऑक्टेन संख्या न्यूनतम 60 होती है। नेक्स्ट, किसी पदार्थ द्वारा इलेक्ट्रॉन त्यागने की क्रिया उस पदार्थ का कहलाता है, तो उस पदार्थ का ऑक्सीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? उस पदार्थ का ऑक्सीकरण कहलाता है। नेक्स्ट है, वह रासायनिक प्रतिक्रिया जिसमें ताप की उत्पत्ति होती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। नेक्स्ट है, वह रासायनिक प्रतिक्रिया जिसमें ऊष्मा का शोषण होता है उसे हम लोग ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊष्मा शोषी अभिक्रिया उसे कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण में तत्व की संयोजकता बढ़ती है, तो ऑक्सीकरण में तत्व की संयोजकता क्या होती है? बढ़ती है। नेक्स्ट, अपचयन में तत्व की जो संयोजकता होती है वह घटती है। तो दोनों याद रखिएगा, ऑक्सीकरण में तत्व की संयोजकता बढ़ती है और अपचयन में तत्व की संयोजकता जो होती है वह घटती है। नेक्स्ट है, पत्थरों एवं खनिजों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो पत्थरों एवं खनिजों में सबसे ज़्यादा सिलिकॉन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सिलिकॉन। नेक्स्ट, अमोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन की प्रकृति होगी, तो अमोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन की प्रकृति अम्लीय होती है। कैसी होती है? अम्लीय होती है। नेक्स्ट, ब्यूटी पार्लर में बालों को वांछित आकार में सेट करने में प्रयुक्त किया जाता है, तो सल्फर का प्रयोग किया जाता है। किसका? सल्फर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायता होता है, तो कार्बन चौदह पद्धति, कार्बन चौदह पद्धति जो है लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक होता है। नेक्स्ट, सोडियम का सबसे अधिक पाया जाने वाला लवण कौन सा है? तो वह सोडियम क्लोराइड है। कौन है दोस्तों? सोडियम क्लोराइड है। नेक्स्ट, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से शक्कर की विलेयता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाएंगे तो उसकी विलेयता भी बढ़ती है। नेक्स्ट, रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है, तो रसायन विज्ञान में आवारा तत्व हाइड्रोजन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो हाइड्रोजन को आवारा तत्व के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, फास्फोरस विलय होता है, तो यह कार्बन डाइसल्फेट में होता है। किसमें होता है? कार्बन डाइसल्फेट में होता है। नेक्स्ट, लोहे पर जंग लगना उदाहरण है, तो लोहे पर जंग लगना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन का यह एक उदाहरण है। नेक्स्ट, कांच पर लिखने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो कांच पर लिखने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। किसका? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, वोल्टीय सेल में विद्युत अपघट्य है, तो गंधक का अम्ल है। कौन है? गंधक का अम्ल है। नेक्स्ट, प्रक्रिया जिसके द्वारा समुद्री जल को शुद्ध किया जाता है वह कौन सी प्रक्रिया है? तो समुद्री जल को आसवन विधि के द्वारा शुद्ध किया जाता है। कौन सी विधि के द्वारा? आसवन विधि के द्वारा। नेक्स्ट, वह गैस जो न्यूनतम तापमान पर द्रव में बदल जाता है वह हाइड्रोजन है। कौन है दोस्तों? हाइड्रोजन एक ऐसी गैस है जो न्यूनतम तापमान पर द्रव अवस्था में बदल जाता है। नेक्स्ट है, मामूली कट जाने पर फिटकरी रक्त स्राव को रोक देती है, इसका कारण क्या है? तो यह स्कंदन के कारण रोक देता है। क्यों रोक देता है? स्कंदन के कारण। नेक्स्ट है, फिटकरी का रासायनिक नाम क्या है, आपसे पूछा गया है। तो फिटकरी का रासायनिक नाम होता है पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट। क्या होता है? पोटेशियम एल्युमिनियम सल्फेट होता है। नेक्स्ट, रासायनिक दृष्टि से चूने का पानी होता है, तो अगर रासायनिक दृष्टि से देखें तो चूने का पानी जो होता है दोस्तों वह कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। नेक्स्ट, चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उसमें सीसा की मात्रा अधिक होता है। तो चॉकलेट में सीसा की मात्रा अधिक पाई जाती है, इसीलिए चॉकलेट ज़्यादा खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक भी हो सकता है। नेक्स्ट है, परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला आइसोटोप कौन सा है? तो उसमें यूरेनियम 235 का प्रयोग किया जाता है। किसका? यूरेनियम 235 का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, वह कण जिसका श्रृंखला अभिक्रिया के लिए यूरेनियम के विखंडन के दौरान बना रहना अनिवार्य है वह न्यूट्रॉन है। कौन है? न्यूट्रॉन है। नेक्स्ट, नाभिकीय विखंडन की खोज की थी, तो नाभिकीय विखंडन की खोज एफ स्ट्रॉसमैन और ऑटो हॉर्न ने किया था। किसने दोस्तों? एफ स्ट्रॉसमैन और ऑटो हॉर्न ने किया था। नेक्स्ट, सेक्स हार्मोन का पता लगाया था, तो सेक्स हार्मोन का पता सबसे पहले एडवर्ड कॉल्विन ने लगाया था। किसने? एडवर्ड कॉल्विन ने। नेक्स्ट, चूहों के विष का रासायनिक नाम क्या है? तो चूहे का विष जो बनता है उसका रासायनिक नाम जिंक फॉस्फाइड है। क्या है? Zinc phosphide. नेक्स्ट, भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला आंसू गैस होती है, तो वह क्लोरीन होती है। क्या होती है उसमें? क्लोरीन होती है। नेक्स्ट, ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो ओजोन का रासायनिक सूत्र ओ थ्री होता है। नेक्स्ट, जैव सेल है, तो जैव सेल क्या है दोस्तों? कोयला है। कोयला जो है जैव सेल है। नेक्स्ट, गोताखोरों को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन एवं हीलियम का मिश्रण होता है, जिसमें उसका अनुपात क्या होता है? तो उसमें एक अनुपात चार के अनुपात में ऑक्सीजन और हीलियम मिलाया जाता है। तो ऑक्सीजन एक और हीलियम चार, तो एक अनुपात चार में मिलाया जाता है। नेक्स्ट, धूम्र कोहरे में मौजूद आंख की जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य कौन सा है? तो वह है प्रॉक्सी एसिलेट नाइट्रेट। कौन है दोस्तों? प्रॉक्सी एसिलेट नाइट्रेट है। नेक्स्ट, न चिपकने वाले खाने पकाने के बर्तन में लेप चढ़ाया जाता है, तो उसमें टेफ्लॉन का लेप चढ़ाया जाता है। किस चीज़ का? टेफ्लॉन का। नेक्स्ट, पौधे की बाह्य संरचना का अध्ययन किया जाता है, तो पौधे की बाह्य संरचना का अध्ययन आकृति में किया जाता है। किसमें? आकृति के अंतर्गत, जिसे मॉर्फोलॉजी कहते हैं, उसके अंतर्गत ही किया जाता है। नेक्स्ट है, पादप कोशिका में उपस्थित होती है, तो पादप कोशिका में कोशिका भित्ति उपस्थित होता है। क्या उपस्थित होता है? कोशिका भित्ति। नेक्स्ट, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है, तो जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता। कोशिका भित्ति जो दोस्तों सिर्फ पादप कोशिका में ही पाया जाता है। नेक्स्ट है, पराग कण परागण के दौरान पराग कणों को ग्रहण करने वाली पुष्पी भाग होती है, तो वह वर्तिकाग्र होती है। कौन होती है? वर्तिकाग्र होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेल का पावर प्लांट कहा जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? सेल का पावर प्लांट माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। नेक्स्ट है, बिना बीज के फलों के विकसित करने की विधि टिश्यू कल्चर कहते हैं उसे। क्या कहते हैं दोस्तों? बिना बीज के फलों को विकसित करने की विधि को टिश्यू कल्चर कहा जाता है। नेक्स्ट है, स्लाइडेन तथा श्वान ने अपना कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत किया था, तो उन्नीस सौ उनचालीस में इन्होंने अपना कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत किया था। तो कब? उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंत्रिका कोशिका की लंबाई होती है, तो तंत्रिका कोशिका की लंबाई लगभग नाइन्टी नब्बे सेंटीमीटर। कितना दोस्तों? नब्बे सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट, जीव द्रव की खोज किसने की थी? तो जीव द्रव की खोज डुजार्डिन ने किया था। किसने? डुजार्डिन ने 1835 ईस्वी में जीव द्रव की खोज की थी। नेक्स्ट है, केंद्रक द्रव्य बना होता है, तो केंद्रक द्रव्य है जो दोस्तों प्रोटीन का बना होता है। किसका बना होता है? प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट है, सूत्री विभाजन को किन दो भागों में बांटा जा सकता है? तो सूत्री विभाजन को कैरियो कैरियोकाइनेसिस तथा साइटोकाइनेसिस में बांटा जाता है। किसमें दोस्तों? कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस में। नेक्स्ट, अर्धसूत्री विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में होता है? तो अर्धसूत्री विभाजन जो है केवल जनन कोशिकाओं में होता है। किसमें? केवल जनन कोशिकाओं में होता है। नेक्स्ट, लवक की खोज किसने की थी? तो लवक की खोज हेकले ने किया था। किसने? हेकले ने। नेक्स्ट, लवकों के तीन प्रकार कौन कौन से हैं? तो लवकों के तीन प्रकार इस प्रकार हैं, अवर्णी लवक, हरित लवक और बर्नी लवक। तो यही तीन लवक है कौन कौन दोस्तों? अवर्णी लवक, हरित लवक और बर्नी लवक। तो तीनों या, तीनों याद रखिएगा। नेक्स्ट, आलू के स्टार्च में लवक पाए जाते हैं, तो आलू के स्टार्च में एमाइली प्लास्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है? एमाइली प्लास्ट पाया जाता है। नेक्स्ट है, हरित लवक की खोज किसने की थी? तो हरित लवक की खोज सिम्पर ने किया था। किसने? सिम्पर ने किया था अठारह सौ पचासी ईस्वी में। नेक्स्ट है, लाल शैवालों में बर्नी लवक पाया जाता है, तो लाल शैवाल में बर्नी लवक जो पाया जाता है दोस्तों वह होता है रेडोप्लास्ट। कौन होता है? रेडोप्लास्ट उसमें पाया जाता है। नेक्स्ट है, क्लोरोफिल का खनिज घटक है, तो क्लोरोफिल का जो खनिज है वह मैग्नीशियम का घटक है। किसका घटक है? मैग्नीशियम का घटक है। नेक्स्ट, वह पदार्थ जो पौधों के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है वह कौन होता है? वह बोरॉन होता है। कौन होता है? बोरॉन। नेक्स्ट, उपापचय है, तो उपापचय जैव अणुओं का संश्लेषण और टूट जाना है। उपापचय क्या है? जैव अणुओं का संश्लेषण और उसका टूट जाना ही उपापचय है। नेक्स्ट, पौधों में पाया जाने वाला दो प्रमुख जटिल ऊतक कौन कौन है? तो पौधे में पाए जाने वाला दो प्रमुख जटिल ऊतक साइलम तथा फ्लोएम है। कौन कौन दोस्तों? जाइलम होगा यहाँ पे, जाइलम तथा फ्लोएम है। नेक्स्ट, ऑक्सीन हार्मोन की खोज किसने की थी? तो ऑक्सीन हार्मोन की खोज डार्विन ने किया था 1880 ईस्वी में। तो ऑक्सीन हार्मोन की खोज डार्विन के द्वारा 1880 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है, सेब में आंतरिक कॉर्क रोग किस तत्व की कमी से होता है? तो सेब में जो आंतरिक कॉर्क रोग होता है वह बेरॉन की कमी से होता है। किसके कमी से होता है दोस्तों? यह बेरॉन की कमी से होने वाला रोग है। नेक्स्ट, क्रांतिक तत्व कहलाते हैं, तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये तीनों जो दोस्तों क्रांतिक तत्व कहलाते हैं। कौन कौन? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, इन तीनों को क्रांतिक तत्व कहा जाता है। नेक्स्ट है, सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता कहा जाता है तो सूक्ष्म जीव विज्ञान का पिता लुई पाश्चर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लुई पाश्चर को। नेक्स्ट, आधुनिक जीवाणु विज्ञान का पिता कहा जाता है तो आधुनिक जीवाणु विज्ञान का पिता रॉबर्ट कोच को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? रॉबर्ट कोच को कहा जाता है। नेक्स्ट है, अभी तक खोजा गया सबसे कम लंबाई का जीवाणु कौन सा है? तो अभी तक जो खोजा गया है उसमें सबसे कम लंबाई का जीवाणु का नाम है डाई एलिस्टर न्यूमेसियंटिस। क्या है दोस्तों? डाई एलिस्टर न्यूमोसियंटिस उसका नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, अभी तक खोजा गया सबसे बड़ा जीवाणु कौन सा है? तो अगर अभी तक खोजा गया सबसे बड़े जीवाणु की बात करें तो वह है बेजियाटोआ मिटाबिलिस। कौन है दोस्तों? बेजियाटोआ मिटाबिलिस जो है अभी तक खोजा गया सबसे बड़ा जीवाणु का नाम है। नेक्स्ट है, जीवाणुओं की कोशिका भित्ति बनी होती है। तो जीवाणुओं की जो कोशिका भित्ति होती है वह पॉलीसेकेराइड और लिपिड व प्रोटीन की बनी होती है। किसकी किसकी बनी होती है? पॉलीसेकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है जीवाणुओं की कोशिका। नेक्स्ट, जीवाणुओं में लैंगिक जनन की खोज किसने किया था? तो जीवाणुओं में लैंगिक जनन की खोज लेडरबर्ग तथा टेटम ने किया था। किसने? लेडरबर्ग तथा टेटम ने। नेक्स्ट, मक्खन किस जीवाणु द्वारा बनाया जाता है? तो मक्खन जो है दोस्तों स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस के द्वारा बनाया जाता है। किसके द्वारा? स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस के द्वारा मक्खन बनाया जाता है। नेक्स्ट है, विटामिन सी का संश्लेषण किस जीवाणु द्वारा किया जाता है? तो विटामिन सी का संश्लेषण टेजिटोबैक्टर द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? टेजिटोबैक्टर के द्वारा। नेक्स्ट, सबसे छोटा विषाणु कौन सा है? यानी कि सबसे छोटा वायरस कौन सा है? तो सबसे छोटे वायरस का नाम है दोस्तों टोबैको नेक्रोसिस वायरस। कौन सा है? टोबैको नेक्रोसिस वायरस जो है वह सबसे छोटा वायरस है। नेक्स्ट, सबसे बड़ा जंतु वायरस कौन सा है? तो सबसे बड़ा जंतु वायरस का नाम है पोटैटो फीवर वायरस। कौन है दोस्तों? पोटैटो फीवर वायरस जो है वह सबसे बड़ा जंतु विषाणु है, यानी कि सबसे बड़ा जंतु वायरस है। नेक्स्ट, विषाणुओं का आवरण किस प्रोटीन का बना होता है? तो विषाणुओं का जो आवरण होता है वह कैप्सिड का बना होता है। किसका बना होता है? कैप्सिड का बना होता है। नेक्स्ट, एथलीट फुट नामक रोग किस कवक के कारण होता है? तो एथलीट नामक जो एथलीट फुट नामक जो रोग है दोस्तों वह टीनिया पेडिस, किसका? टीनिया पेडिस नामक कवक के कारण होता है। किसके कारण? टीनिया पेडिस नामक कवक के कारण यह होने वाला रोग है जिसका नाम है एथलीट फुट। नेक्स्ट, दाढ़ी एवं बालों में दाद किस कवक के कारण होता है? तो ट्राइकोफाइटॉन बेरुकोसम। कौन सा दोस्तों? ट्राइकोफाइटॉन बेरुकोसम के कारण ही दाढ़ी और बालों में दाद होता है। कौन से कवक के कारण? ट्राइकोफाइटॉन बेरुकोसम के कारण। नेक्स्ट, जल प्रस्फुटन किस शैवाल के कारण होता है? तो जल प्रस्फुटन जो है दोस्तों नीली हरी शैवाल के कारण होता है। किसके कारण? नीली हरी शैवाल के कारण। नेक्स्ट, जिस वर्ग के शैवाल को भूरी शैवाल कहा जाता है? तो फियोफाइसी, फियोफाइसी, फियोफाइसी वर्ग के शैवाल को भूरी शैवाल कहा जाता है। किसे? फियोफाइसी वर्ग के शैवाल को। नेक्स्ट, किस वर्ग के शैवाल को लाल शैवाल कहा जाता है? तो रोडोफाइसी, रोडोफाइसी वर्ग के शैवाल को लाल शैवाल कहा जाता है। नेक्स्ट है, ब्रायोफाइटा वर्ग का सबसे बड़ा पौधा कौन सा है? तो ब्रायोफाइटा वर्ग के सबसे बड़े पौधा का नाम है डाउसैनिया। कौन है दोस्तों? डाउसैनिया जो है ब्रायो-, ब्रायोफाइटा वर्ग का सबसे बड़ा पौधा है, तो नाम याद रखिएगा डाउसैनिया। नेक्स्ट, पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। तो पादप जगत का उभयचर ब्रायोफाइटा वर्ग को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? ब्रायोफाइटा वर्ग को कहा जाता है। नेक्स्ट, लाइकेन किससे मिलकर बनता है? तो आप लोग जानते होंगे लाइको, लाइकेन जो है दोस्तों कवक और शैवाल से मिलकर बनता है। किससे? कवक और शैवाल से मिलकर। नेक्स्ट, लाइकेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो लाइकेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ग्रीक दार्शनिक थियोफ्रेस्टस ने किया था। किसने? थियोफ्रेस्टस ने किया था। और यह कहाँ के दार्शनिक थे? तो यह ग्रीक के दार्शनिक थे, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट, किस लाइकेन का प्रयोग सिरके बनाने में किया जाता है? तो आइसलैंड मॉस। किसका? आइसलैंड और मॉस, ये दोनों लाइकेन का प्रयोग जो दोस्तों सिरके बनाने में किया जाता है। किसका? किसका? आइसलैंड और मॉस का। नेक्स्ट, साबूदाना किस अनावृत बीजी पौधे से बनाया जाता है? तो साबूदाना जो है साइकस के पौधे से बनाया जाता है। किसके पौधे से? साइकस के पौधे से यह बनाया जाता है। नेक्स्ट है, दिया सिलाई की तीलियां बनाई जाती है। तो दिया सलाई की जो तीलियां होती है दोस्तों वह पाइनस की लकड़ी की बनाई जाती है। किसकी? पाइनस की लकड़ी की बनाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, रेजिन किन पौधे से प्राप्त किया जाता है? तो रेजिन जो है दोस्तों कोनिफर पौधों से प्राप्त किया जाता है। किससे? कोनिफर पौधों से। नेक्स्ट, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। तो पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है दोस्तों? सूर्य है। सूर्य जो है वही मेन रूप से ऊर्जा का स्रोत है। नेक्स्ट, सैक है, यानी कि सैक लाइकेन को ही कहा जाता है। तो लाइकेन क्या है? तो यह एक सहजीवी है। क्या है दोस्तों? सहजीवी है। नेक्स्ट, जो जीव जल तथा थल दोनों जगह रहे उसे क्या कहते हैं? तो उसे उभयचर कहा जाता है। और इसका उदाहरण के रूप में आप देख सकते हैं मेढक है, सांप है, बहुत सारा सांप पानी में भी रह लेता है, उभयचर पे भी रहता है। मेढक को भी आप देखते होंगे सूखे जमीन पे भी रह लेता है, पानी में भी रह लेता है। तो ये सभी उभयचर का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौंग का वनस्पतिक नाम क्या है? तो लौंग का वनस्पतिक नाम है सीजियम एरोमेटिकम। क्या है दोस्तों? सीजियम एरोमेटिकम जो है लौंग का वनस्पतिक नाम है। नेक्स्ट, सत्य फल का उदाहरण है तो केला, आम और बादाम, ये सभी जो है सत्य फल का उदाहरण है। कौन कौन दोस्तों? केला, आम और बादाम। नेक्स्ट, अमरबेला है तो अमरबेला को ही कुसकुट्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुसकुट्टा किसे कहा जाता है? अमरबेला को ही कहा जाता है। और यह क्या है दोस्तों? यह पूर्ण तथा परजीवी है, यह हमेशा दूसरे पर आश्रित रहता है। आप लोग देखते होंगे अमरबेला जो है यह पौधे पर उगता है, पौधों के टहनों पर और उसे ही खाकर यह जीवित रहता है, तो यह परजीवी है। नेक्स्ट, जैव ईंधन प्राप्त होता है तो जैव ईंधन जो है जैफ्रोटा से के बीज से प्राप्त होता है। किससे? जैट्रोफा के बीज से प्राप्त किया जाता है जैव ईंधन। नेक्स्ट, आरबीसी तथा डब्ल्यूबीसी का अनुपात होता है, तो आर आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात छः सौ अनुपात एक होता है। कितना होता है? छः सौ अनुपात एक होता है आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात। नेक्स्ट है, ऊतकों के ऑक्सीकरण में सहयोग करता है, तो ऊतकों के ऑक्सीकरण में निकोटीनिक अम्ल सहायता करता है। कौन दोस्तों? निकोटीनिक अम्ल, जिसे बी सेवन कहा जाता है, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट, सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र स्थित है, तो सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र जो है हैदराबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। नेक्स्ट, लाइसोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो लाइसोसोम का मुख्य कार्य है कोशिकाओं के अंदर अनावश्यक पदार्थों का विघटन करना। क्या है दोस्तों? कोशिकाओं के अंदर अनावश्यक पदार्थों का विघटन कौन करता है? तो लाइसोसोम करता है। और लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो डी डुबे ने किया था। नेक्स्ट, जीन परिवर्तन होता है, तो जीन परिवर्तन डीएनए में होता है। कहाँ होता है? डीएनए में होता है जीन परिवर्तन। नेक्स्ट है, जीन का आकार होता है, तो जीन का आकार सर्पिलाकार होता है। कैसा होता है? सर्पिलाकार होता है। नेक्स्ट है, बीज को उगने में कौन सा हार्मोन मदद करता है? तो बीज को उगने में ऑक्सीन हार्मोन मदद करता है। कौन सा हार्मोन? ऑक्सीन हार्मोन जो है बीज को उगने में जो है सहायता प्रदान करता है। नेक्स्ट है, परखनली गर्भधारण को कहा जाता है, तो इसे कृत्रिम निषेचन भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? कृत्रिम निषेचन कहा जाता है। नेक्स्ट है, मानव मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग कौन है? तो वह है मेडुला अवंगलो अवलंगेटा। क्या है दोस्तों? मेडुला अवलंगेटा है, यह मस्तिष्क के सबसे पीछे का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, नाइट्रोजनी पदार्थों को निष्कासित करने में सहायता सहायक होता है, तो नाइट्रोजनी पदार्थों को निष्कासित करने में यकृत सहायक होता है। कौन सहायक होता है? यकृत जो है सहायक होता है। नेक्स्ट, यकृत अनावश्यक अमीनो अम्ल को बदलता है, तो यकृत जो है अनावश्यक अमीनो अम्ल को यूरिया में बदलता है। किसमें बदलता है? यकृत, आप लोग जानते होंगे लीवर के बारे में, तो यकृत जो है दोस्तों या अनावश्यक अमीनो अम्ल जो बच जाता है उसे किस चीज़ में बदल देता है? तो उसे ही यह यूरिया में बदल जा, बदल देता है और जिसे हम फिर अपने शरीर के द्वारा बाहर कर देते हैं। नेक्स्ट है, शरीर में वसा का ऑक्सीकरण होता है, तो शरीर में वसा का जो ऑक्सीकरण होता है वह माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में हमारे होता है शरीर का वसा का ऑक्सीकरण, तो इसे आप याद रखिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज के वीडियो के लाइक का एम रखते हैं 1500 लाइक। तो दोस्तों अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। दोस्तों आप लोग को बहुत ही जल्द ग्रुप डी का एग्जाम भी आप लोग को होने वाला है, इसीलिए आप लोग को ये पूरा साइंस का श्रृंखला जो है कंप्लीट कराया जा रहा है। साथ ही में दोस्तों आप लोग को ग्रुप डी का जितने भी एग्जाम होंगे सारे एग्जाम का एनालिसिस भी आप लोग को इसी चैनल पे देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही में दोस्तों आप लोग को speedy gk speedy science के क्वेश्चन बैंक, LUCENT gk, ये सारा आप लोग को कंप्लीट करवा दिया गया है। तो अभी तक अगर आप इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया गया है, वहां से जाकर के आप उन सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।